शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। दुर्गे स्मृता हर्षि भीतिमशेष जंतो स्वस्थै स्मृता मतिमतीव शुभां ददासि। दारिद्र्य दुःख भयहारिणि का त्वदन्या सर्वोपकार करणाय सदार्द्र चित्ता। नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठेश्वर पूजिते शंख चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। वंशी विभूषित करान्नवनीरदाभात् पीताम्बरादरुण बिंब फलादरोष्ठात् पूर्णेन्दु सुंदर मुखादरविंद नेत्रात् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने। आञ्जनेय आञ्जनेयमतिपाटलाननं काञ्चनाद्रि कमनीय विग्रहं पारिजात तरुमूलवासिनं भावयामि पवमाननन्दनम्। स्वामी रामो मत सखा रामचन्द्रो माता रामो मत पिता रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दजालुर् नान्यं जाने नैव जाने न जाने।
वंदे विदेहतनया पदपुण्डरीकं कैशोर सौरभ समाहित योगी चित्तं हन्तुं त्रितापमनिशं मुनिहंस सेव्यं सन्मानशालि परिपीत परागपुञ्जं। जय सिया राम जय जय सिया राम।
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 जय सिया राम जय जय सिया राम। जय सिया राम जय जय सिया राम।
आ भक्तों के रख वारे राम,
भक्तों के रखे वारे राम।
जन जन के द्रग तारे राम।
जन जन के द्रगे तारे राम।
बोलिए राधा कृष्ण भगवान की।
जय हो।
समागत ब्रह्मस्वरूप भगवत कथानुरागी श्रोतागणों, श्रद्धामयी माताओं बहनों देवियों, अनंत ब्रह्मांड नायक परात्पर पूर्ण ब्रह्म भगवान श्री राधा कृष्ण की महती कमनी कृपा दृष्टि से ग्राम पई जनपद आगरा की पवित्र धरा पर भक्त प्रवर श्री धीरेन्द्र सिंह भदौरिया, श्रीमती उषा भदौरिया कथा परीक्षित रूप में विराजमान हैं। भदौरिया परिवार की ओर से आयोजित श्रीमद् Bhagwat Katha समस्त ग्राम और क्षेत्रवासियों के कल्याणार्थ है। आज इस पावन परिसर में समस्त देवता, समस्त धाम, समस्त तीर्थ विराजमान हो रहे हैं। तत्रैव गंगा यमुना त्रिवेणी गोदावरी सिंधु सरस्वती च सर्वाणि तीर्थानि वसन्ति तत्र यत्राच्युतोदार कथा प्रसंगाः। गंगा, यमुना, सरस्वती, तुंगभद्रा, कृष्णा, कावेरी, पंचमहानद, हरिक्षेत्र, कुरुक्षेत्र, श्रीरंग, सेतुबंध, बद्रिकाश्रम, रामेश्वरम, अयोध्या, कांची, वृंदावन, सभी धाम, सभी देवता, श्री हनुमान जी महाराज की भावमयी उपस्थिति है। जय जय श्री राधा रमण, जय श्री नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। सब द्वारन को छाड़ी के मैं आयूं तेरे द्वार, हे वृषभानु नंदिनी अब मेरी ओर निहार। लेत सदा सुध दीन की सहज दया के धाम, जननी जनक निज दास के हे प्रभु सीताराम। धन्य भूमि यह धन्य है जहां साधु सत्संग, धन्य क्षेत्र यह धन्य है जहां हरि कथा प्रसंग। कथा श्रवण हित आइए, सभी का आह्वान है, सभी ग्राम क्षेत्रवासियों का व्यासपीठ से आह्वान है। कथा श्रवण हित आइए तजी माया अभिमान, ज्यों ज्यों पग आगे बढ़े कोटिन यज्ञ समान। कल भागवत महात्म्य का शुभारंभ हुआ।
महाराज श्री शुकदेव जी ने देवताओं द्वारा लाया हुआ अमृत वापस कर दिया और श्रीमद् भागवत राजा परीक्षित को सुनाई। भागवत श्रवण कर राजा परीक्षित वैकुंठ गए। ब्रह्मा जी को आश्चर्य हुआ, उन्होंने सभी तत्वों से सभी धर्म के तत्वों को एक पल्ले में रखा और भागवत को एक पल्ले में, और जब तौला तो भागवत का पल्ला भारी रहा। तो ये सुनिश्चित हो गया भागवत भगवान कृष्ण का स्वरूप है। हजारों अश्वमेध यज्ञ, सैकड़ों वाजपेयी यज्ञ से भी महान Bhagwat Katha का सप्ताह श्रवण है। महात्म्य की कथा को आगे बढ़ाते हुए श्री सूत जी शौनकादि ऋषियों से कहते हैं, एकदा हि विशालायाम चत्वार ऋषयो मलाः सत्संगार्थं समायाता ददृशुस्तत्र नारदम। इसकी छाया पड़ेगी, इसकी ये जो हमने कहा था लाइट हटा के दूसरी जगह लगाओ, इसकी छाया पड़ेगी, इसके पड़ रही क्या? नहीं, ठीक है। एकदा ही विशालायाम, विशाला माने बद्रीनाथ, बद्रीनाथ में चार महात्मा बैठे हैं। ये ब्रह्मा जी के मानस पुत्र हैं, भगवान के अवतार हैं। देखने में पांच वर्ष के बालक प्रतीत होते हैं, इन आयु इनकी अति प्राचीन है। इनके नाम हैं सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार। ब्रह्मानंद सदालय लीना, देखत बालक बहुकालीना। आशा बसन व्यसन याहति नहीं, रघुपते चरित होयता सुनही।
रघुपति चरित होई ता सुनही।
रघुपते चरित।
रघुपति
तो ये दिगंबर हैं, पांच वर्ष की आयु में रहते हैं और पूर्वजों के भी पूर्वज हैं, ब्रह्मज्ञानी हैं, ब्रह्मानंद में सदैव मग्न रहते हैं। ये बद्रीनाथ में बैठे हैं चारों महात्मा। उसी समय देखा देवर्षि नारद चले आ रहे हैं, बहुत शीघ्रता से आ रहे हैं नारद जी। और नारद जी के मुखारविंद पर चिंता की रेखाएं हैं। सनत कुमार बोले, हे देवर्षि, कथम ब्रह्मन दीन मुखः कुतश्चिंता तुरो भवान त्वरितं गम्यते कुत्र कुतश्चागमनं तव। हे देवर्षि, आप कहां से आ रहे हो और कहां जा रहे हो? आज आप प्रसन्न चित्त नहीं हैं, आज आप चिंता से ग्रसित हैं। आप संत हैं। तवेदम मुक्त संगस्य नोचितम वद कारणम। आप मुक्त संग हैं, मोह से आसक्ति से परे हैं। आपका इस प्रकार चिंता ग्रसित होना उचित नहीं है। आप दुखी क्यों हैं? देवर्षि बोले, संत द्वंद्वातीत होते हैं, सुख दुख हानि लाभ जय पराजय से परे होते हैं, लेकिन संत अपने दुख से कभी दुखी नहीं होते, किंतु दूसरे के दुख को देख करके संत भी दुखी हो जाते हैं। संत हृदय नवनीत समाना, कहा कबिन पे कहा न जाना।
कहीं कबिन पर कहा न जाना।
निज परिताप द्रवै नवनीता,
निज पर ताप द्रवई नवनीता।
पर दुख द्रव जे सो संत पुनीता।
नवनीत कोमल तो है लेकिन अपनी गर्मी से पिघलता है। संत इतने कोमल हैं कि दूसरे के दुख से द्रवित हो जाते हैं, इसलिए नवनीत से भी अधिक कोमल संत हृदय है। पर दुख द्रवई। मैं पृथ्वी पर गया था और पृथ्वी लोक के दुखों को मैंने देखा। अहम तो पृथ्वीं यातो ज्ञात्वा सर्वोत्तमामिति पुष्करम च प्रयागम च काशीम गोदावरीम तथा। मैं मृत्युलोक में गया, पृथ्वीलोक में गया, मैंने जाना कि मृत्युलोक एक श्रेष्ठ लोक है और मृत्युलोक के सभी तीर्थों में मैंने भ्रमण किया। हरिक्षेत्रम कुरुक्षेत्रम श्रीरंगम सेतुबंधनम एवमादिषु तीर्थेषु भ्रममाणः इतस्ततः। मैं हरिक्षेत्र गया, कुरुक्षेत्र गया, श्रीरंग गया, सेतुबंध गया, अनेक तीर्थों में मैंने भ्रमण किया। काशी गया, गोदावरी गया, लेकिन मुझे शांति नहीं मिली। अधर्म के मित्र कलयुग ने इस धरती को पीड़ित कर दिया। सत्यम नास्ति, इसको रोको किस कर। सत्यम नास्ति तपः शौचम दया दानम न विद्यते उदरम भरिणो जीवाः बराका कूट भाषिणा। बोलो वृंदावन बिहारी लाल के
जय हो।
सत्यम नास्ति, कहीं भी सत्य देखने को नहीं मिला। कलयुग में सत्य लोप हो रहा है, झूठ का ही कारोबार हो रहा है। झूठ ही लेना, झूठ ही देना, झूठ ही भोजन, झूठ चबेना। और जब से ये मोबाइल सिस्टम चला है तो झूठ बोलने का प्रमाण पत्र मिल गया, उस पर बड़ी आसानी से झूठ बोलते हैं। बैठे घर में बोले हम तो दिल्ली में। तो कलयुग में झूठ का व्यापार हो गया। सत्यम नास्ति तपः शौचम, तपस्या का लोप हो गया। दया दानम न विद्यते, दया और दान देखने को नहीं मिल रहा। उदरम भरिणो जीवा बराका कूट भाषिण। कलयुग के लोग उदरम भरी हो गए। उदरम भरिणो माने उदर पोषण की चिंता में रात दिन लगे रहते हैं।
मंदाश मंदमतयो मंद भाग्या उपद्रताः पाखंड निरतः संतः विरक्तः सपरिग्रह। बड़े बड़े विद्वानों की बुद्धि भी मंद होने लगी और वो बड़े आलसी हो गए, मंदभाग्य हो गए। बहुत से संत भी पाखंडी होने लगे। संत अनंत का स्वरूप होते हैं, भगवान का स्वरूप है संत। इन कलयुग में संत भी बहुत से संत पाखंडी होने लगे है? और बहुत से ब्राह्मणेतर भी दंड लेने लगे। संत होने का तो सबको अधिकार है, लेकिन दंड लेने का अधिकार केवल ब्राह्मण को है। दंडी स्वामी बनने का अधिकार केवल ब्राह्मण को है। लेकिन वहां कौन कौन दंडी बनने लगे? बोले जे वर्णाधम तेली कुम्हारा, स्वपच किरात कोल कलवारा, नारी मुई घर संपत्ति नासी, मूल मुड़ाई बने सन्यासी। ते विप्रन सन पाए पुजावे, उभय लोक निज हाथ नसाम। ऐसा कलयुग में होने लगा। पाखंड निरतः संतः विरक्तः सपरिग्रह। जो सन्यासी हैं, सम्यक न्यासी, सर्वस्व त्यागी, वो बहुत संग्रह परिग्रह करने लगे। तपस्वियों के पास, विरक्त संतों के पास गृहस्थों से अधिक ऐश्वर्य हो गया। गोस्वामी जी लिखते हैं मानस में, तपसी धनवंत दरिद्र ग्रही, तपसी धनवंत दरिद्र ग्रही, तपसी धनवंत दरिद्र ग्रही, आकलि कौतुक तात न जात कही।
ऐसा देखा कलयुग में जो सन्यासी हैं उनके आश्रम ऐश्वर्य से भरे हैं, गृहस्थ निर्धन हो रहे हैं। पाखंड निरतः संतः विरक्तः सपरिग्रह तरुणी प्रभुता गेहे श्याल को बुद्धिदायक। नारद जी बोले हम गृहस्थों के घर गए, वहां देखा हर घर में देवी जी का स्वामित्व है। तरुणी तरुणी जो देवी हैं, नारियों का घर में स्वामित्व है, प्रभुता है, एकाधिकार है। देवी जी की सत्ता के बिना घर में पत्ता नहीं हिल सकता, उनका शासन है। तरुणी प्रभुता, ये नारद जी का आकलन है। तरुणी प्रभुता गेहे श्याल को बुद्धिदायक। साले लोग सलाहकार हैं। बड़ा कलयुग में पापाचार। महाराज कन्या विक्रयणो लोभात दंपति नाम च कलगनम। लोभ बस लोग कन्याओं का विक्रय करने लगे और पति पत्नी आपस में लड़ने लगे। अकाल दुकाल अतिवृष्टि अनावृष्टि महामारियां, ये कलयुग का लक्षण है। कली बार ही बार अकाल पर, अन्न बिना बहु लोग मरे। नारद जी कहते हैं ऐसा मैंने कलयुग में देखा और देखते हुए बड़े दुखी हो गए नारद जी। एवं पश्यन् कलेर दोषान पर्यटन अवनीमहं यामुनम तटमापन्नो यत्र लीला हरे रघु। थोड़ा हारमोनियम का माइक बढ़ा दो जरा सा। इस प्रकार कलयुग के दोषों को देखते हुए यमुना जी के तट पर आए। अब यमुना जी तो यहां भी हैं पई गांव के निकट, लेकिन नारद जी कहाँ यमुना के तट पर पहुंचे? यत्र लीला हरे रभूत, जहां श्री हरि की लीला हुई है, जहां बाकी भी हरि की लीला हुई है, वृंदावन धाम, श्री धाम वृंदावन। बोलो श्री धाम वृंदावन महाराज की
जय हो।
वृंदावन देवर्षि नारद गए।
तो वहां नारद जी ने एक आश्चर्य देखा। तत्राश्चर्यं मया दृष्टम श्रूयतां तन्मुनीश्वराः एका तु तरुणी तत्र निखन्ना खिन्न मानसाः। नारद जी कहते हैं मैंने एक आश्चर्य देखा और वहां एक तरुणी जो है, सुंदर रूपवती देवी, वो बैठे रो रही है और दो वृद्ध पुरुष लेटे हुए हैं। वृद्धौ द्वौ पतितौ पार्श्वे निशस्वन्तावचेतनौ। दोनों वृद्ध बहुत कृशगात, अस्थिमात्रावशिष्ट, बड़े दुर्बल, बड़ी कठिनाई में सांस ले रहे हैं। उनके केश बकवत पलित हैं, बगुले के पंख की तरह श्वेत, फूले हुए कांस के पुष्पों की तरह श्वेत हैं केश। बड़ी कठिनाई में सांस ले रहे हैं। बहुत सी नारियां बैठी रोती नारी को समझा रही हैं, सांत्वना दे रही हैं। नारद जी जब उनके पास से निकले तो उन्हें देख करके वो युवती देवी खड़ी हो गई और बोली, भो भो साधो क्षणम तिष्ठ मच्चिंतामपि नाशय दर्शनम तव लोकस्य सर्वथा अगहरम परम। हे संत जी, आप क्षण भर ठहर जाएं, मेरी भी चिंता को दूर कर दो, क्योंकि संत का दर्शन तो पाप नाशक होता है। संत दर्श जिमि पातक टरई, संत के दर्शन से पातक नष्ट हो जाते हैं और बिना हरि की कृपा के संत मिलते नहीं। जब हरि की कृपा होती है तभी संत मिलते हैं। अब मोहि भा भरोसे हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिले नहीं संता। संत विशोध मिलहि तेहि तब ही, राम कृपा करी चितवै जब ही।
विशुद्ध संत तभी मिलेंगे जब राम जी की कृपा होगी। आज भगवान की कृपा है जो आप जैसे संत मिले, हमारे कष्ट का निवारण करें। देवर्षि नारद बोले, देवी तुम कौन हो और ये जो बैठी देवियां ये कौन हैं और ये जो, जो दोनों लेटे हुए हैं ये कौन है? वो देवी बोली, अहम भक्ति रीति ख्याता इमौ मे तनयौ मतौ ज्ञान वैराग्य नामानौ काल योगेन जर्जरौ। मेरा नाम भक्ति है, ये दोनों मेरे पुत्र हैं। एक का नाम है ज्ञान और दूसरे का नाम वैराग्य। हम द्रविड़ देश में उत्पन्न हुई और कर्नाटक में कुछ कुछ बढ़ी, महाराष्ट्र में बढ़ी, लेकिन गुजरात में आकर हमारा शरीर जीर्ण हो गया। कलयुग ने आक्रमण कर दिया और कलयुग के आक्रमण के कारण पुत्रों के साथ हम वृद्ध हो गए। हमारे पुत्र भी वृद्ध हो गए, हम भी वृद्ध हो गए। जैसे तैसे एन केन प्रकारेण हम वृंदावन आए। वृंदावनम पुनः प्राप्य नवीनेव स्वरूपिणी जाताहं युवती सम्यक प्रेष्ठ रूपा तु सांप्रतम। वृंदावन पुनः प्राप्य, इसके पहले भी कभी वृंदावन में रही थी, इसलिए पुनः शब्द का प्रयोग हुआ। वृंदावन को प्राप्त करके मेरा स्वरूप नवीन हो गया, मैं तरुणी हो गई। ये वृंदावन की महिमा है, भक्ति तरुणी हो गई। लेकिन पुत्र हमारे दोनों वृद्ध हैं। माता को वृद्ध होना चाहिए, पुत्रों को नवयुवक होना चाहिए, लेकिन यहां उल्टा हो गया। माता तरुणी है, पुत्र वृद्ध है। अतः मैं रो रही हूं, शोकातुर हूं। हे देवर्षि, मेरे कष्ट का निवारण करो। देवर्षि बोले, देवी अयम तो युग धर्मो ही वर्तते कस्य दूषणम। ये युग का दोष है, किसी का दोष नहीं, कलयुग का दोष है। जना अघासुरायन्ते साठ्य दुष्कर्म कारिण।
बहुत से अघासुर हो रहे हैं। द्वापर में एक अघासुर था जिसे भगवान कृष्ण ने मारा था। अब गांव-गांव में कई अघासुर पैदा हो गए जो मदिरा पीते हैं, तांडव करते हैं, अराजकता फैलाते हैं, घोर तमोगुणी हैं, अपने को भी नष्ट कर रहे हैं, समाज को भी पीड़ा दे रहे हैं, पापाचार पाप का स्वरूप हो रहे हैं। ये कलयुग का प्रभाव है। जनाघासुरायन्ते साठ्य दुष्कर्म कारिणः, शठतापूर्ण दुष्कर्म कर रहे हैं वो, लेकिन तुम घबराओ नहीं। द्रौपदी च परित्राता एन कौरव कश्म कश्मलात् पालितः गोप सुंदर्यः स कृष्णः क्वापि नो गता। जिन भगवान नंद नंदन ने, जिन भगवान भक्त भक्तवत्सल कृष्ण ने सभा में द्रौपदी की रक्षा की थी, जिन्होंने गोपियों का पालन किया था, वो भगवान कहीं गए नहीं हैं, यहीं हैं, आप सबके बीच में हैं वो भगवान, वो कहीं गए नहीं हैं। भगवान कृष्ण का स्मरण करो। श्री कृष्ण चरणाम भोजम स्मर दुखम ते गमिष्यति। भगवान कृष्ण के चरण कमलों का ध्यान करो, वो सभी दुख हर लेंगे। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। भगवान कृष्ण समस्त पीड़ाओं का हरण करने वाले हैं, उनका ध्यान करो। भक्ति बोली, महाराज जब कलयुग इतना अधम है, थोड़ा ट्यूनिंग बढ़ाओ, ट्यून ट्यूनिंग बढ़ाओ। कलयुग जब इतना अधम है तो राजा परीक्षित ने कलयुग को अपने यहाँ स्थान क्यों दिया? और भगवान कृष्ण बड़े दयालु हैं, उन्होंने कलयुग का निर्माण ही क्यों किया? ऐसा अधम युग बनाया ही क्यों? तब देवर्षि बोले, देवी हे भक्ति, जिस समय राजा परीक्षित ने कलयुग को मारने के लिए धनुष बाण उठाया था, तो कलयुग दीनवत शरण में आया और अपने गुणों का वर्णन किया था। यत् फलम नास्ति तपसा न योगेन समाधिना तत्फलम लभते सम्यक कलौ केशव कीर्तनात्। जो फल अन्य युग में तपस्या के द्वारा प्राप्त नहीं हो पाता, यत् फलम नास्ति तपसा, यत् फलम तपसा नास्ति, जो फल अन्य युगों में, सतयुग में, त्रेता में, द्वापर में तपस्या से प्राप्त नहीं हो पाता था, न योगेन योग के द्वारा प्राप्त नहीं हो पाता था, न समाधिना समाधि के द्वारा प्राप्त नहीं हो पाता था, तत्फलम लभते सम्यक कलौ केशव कीर्तनात्। वह फल कलयुग में केवल भगवत नाम संकीर्तन से प्राप्त हो जाता। तब देवर्षि नारद ने ज्ञान वैराग्य के कर्णों का मर्दन किया। मुखम संयोज्य कर्णान्ते शब्दमुच्चै समुच्चरण ज्ञान प्रबुद्धताम शीघ्र रे वैराग्य प्रबुद्धताम। ज्ञान और वैराग्य के कानों के पास मुख लगाया नारद जी ने और कहा, उठो ज्ञान, उठो वैराग्य। ज्ञान प्रबुद्धताम शीघ्र रे वैराग्य प्रबुद्धताम। ज्ञान उठो, अरे वैराग्य उठो। उठे नहीं। वेद वेदांत घोषैश्च गीता पाठम मुहुर्मुहु। तब देवर्षि नारद ने ज्ञान वैराग्य के कान में वेद सुनाए, वेदांत सुनाया, गीता जी का पाठ सुनाया। अब किंचित अलसाए से नेत्र खोले और पुनः मूर्छित हो गए। तब आकाशवाणी हुई, एतदर्थम तो सत्कर्म सुरर्षे तुम समाचर। हे देवर्षि नारद, तुम सत्कर्म करो, ज्ञान वैराग्य के लिए तुम सत्कर्म करो, और वो सत्कर्म करने से इनका बुढ़ापा दूर होगा, संकट दूर होगा, और ये मार्ग संत बताएंगे। आकाशवाणी सुनने के बाद देवर्षि नारद विचार करने लगे कि सत्कर्म क्या है। सत्कर्म सबसे महान सत्कर्म क्या हो सकता है? अब ये नारद जैसे विद्वान ज्ञानी ये रहस्य नहीं जान सके कि सत्कर्म क्या है। अब बड़े बड़े संतों से पूछने गए, संत भी नहीं बता पा रहे। अब ये बड़े बड़े महंतों संतों के पास जाएं। अब ये बात फैल गई कि नारद जी एक प्रश्न लेकर के निकले हैं और पूछ रहे हैं सबसे सत्कर्म क्या है। तो बहुत से महात्मा तो अपनी कुटिया छोड़ के भाग गए। हाँ, बोले अपनी प्रतिष्ठा बचाओ, उत्तर तो आएगा नहीं। कुछ महात्मा मौन हो गए। उनके चेला बोले आज गुरुजी मौन है, उत्तर नहीं दिया। नारद जी सभी तीर्थों में गए, बड़े बड़े महात्माओं के आश्रमों में गए, किसी ने उत्तर नहीं दिया, उत्तर मिला नहीं। तो बद्रीनाथ गए। बद्रीनाथ, आप तो सभी तीर्थों में भ्रमण कर चुके हैं। तो बद्रीनाथ गए और बद्रीनाथ में ये चारों महात्मा मिल गए, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार। आज सनत कुमार कहते हैं। देवर्षि नारद ने उनसे वही प्रश्न किया, महाराज बताओ सत्कर्म क्या है? सनत कुमार बोले, अहो नारद धन्योषि मदभाग्येन समागतः। हे नारद तुम धन्य हो, मेरा भी भाग्य है जो आपका दर्शन हो गया। हम तुम्हें बताएंगे सत्कर्म क्या है। सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञ बुधई स्मृता। विद्वानों ने ज्ञान यज्ञ श्रीमद् भागवत महापुराण को ही सत्कर्म बताया है। श्रीमद् भागवत महापुराण ही सत्कर्म है। श्रीमद् भागवतालापः शतगीतम शुकादिभि। शुकादि परमहंसों ने जिस कथा का वर्णन किया है वही ज्ञान यज्ञ श्रीमद् भागवत महापुराण इन्हें सुनाओ। सबसे बड़ा सत्कर्म है श्रीमद् भागवत महापुराण ज्ञान यज्ञ। नारद जी को सहसा विश्वास नहीं हुआ। बोले महाराज आप तो कह रहे श्रीमद् Bhagwat Katha ही सत्कर्म है, वही सुनाओ। हमने तो उन्हें वेद सुनाया, वेद तो भगवान के मुख से निकले, जो मूल हैं जड़ हैं। वेद सुनाने से संकट दूर नहीं हुआ तो भागवत सुनाने से कैसे दूर होगा? बोले देखो जड़ तो है वेद, और उसी जड़ का ये वृक्ष का फल है भागवत। वेद है जड़ मूल वृक्ष और भागवत है उसका फल। अच्छा बताओ, जड़ कोई खाए तो क्या उसे रस मिलेगा? वृक्ष का तना तोड़ के डाल खाए तो क्या मिलेगा? रस। फल, फल में रस है, तो रस और गुणवत्ता तो फल में है। तो वेद है जड़ और वृक्ष भागवत है उसका फल। तो इसलिए भागवत महान है, श्रेष्ठ है। निगम कल्प तरोर गलितम फलम, वेद रूपी वृक्ष का पका हुआ फल है श्रीमद् भागवत महापुराण। वेद है समुद्र। अब समुद्र के जल को तो पूरा पूरा पिया नहीं जा सकता, तो उसका मंथन किया गया, और जब मंथन किया गया तो क्या निकला? अमृत। अब अमृत थोड़ा है, कलश भर निकला, कितना महान है। तो ये वेद रूपी समुद्र का अमृत है भागवत। वेदोपनिषदाम सारात जाता भागवती कथा। महर्षि भगवान वेदव्यास ने वेद सिंधु का मंथन कर भागवतामृत प्रकट किया है। जैसे बहुत से गन्ने के रस से थोड़ी शर्करा बनती है, जैसे बहुत से दूध से थोड़ा सा नवनीत मिलता है। दूध को उष्ण किया, फिर उसे जमाया, मंथन किया, तब थोड़ा नवनीत निकला। ऐसे ही भागवत तो नवनीत है, अमृत है, ये सहज में मिलता नहीं। यत दर्शनम च विनिहन्ति अशुभानि सद्यः श्रेयस्तनोति भव दुःखद वार्दितानां निःशेष शेष मुख गीत कथैक पाना प्रेम प्रकाश कृतये शरणम गतोस्मि। यत दर्शनम, भागवत का दर्शन ही सभी पापों को नष्ट कर देता है। भागवत का पूजन, भागवत का श्रवण, ये भगवान कृष्ण है साक्षात। भागवत का दर्शन समस्त पापों को नष्ट कर देता है। यद दर्शनम च विनिहन्त्य शुभानि सद्यः श्रेयस्तनोति भव दुखद वार्दितानाम। जीवन का श्रेय भगवत प्राप्ति हो जाती है भागवत द्वारा। और जो दैहिक दैविक भौतिक ताप हैं वो भागवत से नष्ट हो जाते हैं। निःशेष शेष मुख गीतम भक्तों, एक बार शेषनाग जी ने भागवत कहना शुरू किया। शेषनाग, शेषनाग के कितने मुख हैं? क्यों भाई? हाँ, डंडा वाले दादा, इनको सचेत करो, इधर हमारी तरफ देखो। शेषनाग के कितने मुख हैं? एक हजार, एक हजार मुख हैं। तो एक हजार मुखों से इन्होंने Bhagwat Katha श्रवण शुरू की कहना, और कितने दिन कही? एक हजार वर्ष कही, और भागवत को समाप्त नहीं कर पाए। तभी तो कहा हरि अनंत हरि कथा अनंता, निशेष शेष मुख गीत शेष गी, मुख गीत निशेष। शेषनाग के मुख से कहे जाने पर भी रह गई शेष। प्रेम प्रकाश कृतये शरणम गतोष्मि। ये भगवान का प्रेम प्रकाश है, भागवत की शरण में चलो। नारायण, भागवत सहज में मिलती नहीं। श्री सनत कुमार जी कहते हैं, भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सतसंगमं च पुरुषो लभते यदा वै। अज्ञान हेतुकृत मोह मदांधकार नाशं विधाय तदो दैते ही विवेकः। जब इस जन्म का मन जन्मांतरों का पुण्य एकत्र होता है, भाग्योदय होता है, भाग्योदयन बहुजन्म समर्जितेन, बहुजन्म समर्जितेन भाग्योदयन, बहुत जन्म का जब भाग्य उदय संचित हो जाता है तब Bhagwat Katha श्रवण करने को मिलती है, जिसके श्रवण मात्र से जन्म जन्मांतर के अघपातक नष्ट हो जाते हैं। दोनों गंगा महान है। तो भक्तों, वही गंगोत्री का जल अपने हाथों में लिया और संकल्प किया, ज्ञान यज्ञम करिष्यामि शुकशास्त्र कथोज्ज्वलम भक्ति ज्ञान विरागाणाम स्थापनार्थम प्रयत्नतः। इस धरती पर हम भक्ति ज्ञान वैराग्य की स्थापना करेंगे। कलयुग में भी भागवत का हम प्रचार कर देंगे। नारद जी ने कहा, गांव गांव, घर घर, कस्बे, नगर नगर हम भागवत का प्रचार करेंगे। ज्ञान यज्ञम करिष्यामि शुकशास्त्र कथोज्ज्वलम। ये शुकशास्त्र जो भागवत महापुराण है, इसकी हम स्थापना करेंगे।
भक्ति ज्ञान विरागाणाम स्थापनार्थम प्रयत्नतः। इस कलयुग में हम भक्ति की स्थापना करेंगे, ज्ञान की स्थापना करेंगे और वैराग्य की स्थापना करेंगे। ऐसा संकल्प लेकर नारद जी चले तो कोलाहल हो गया तीनों लोकों में। नारद जी एक संकल्प लेकर चले हैं, भक्ति ज्ञान वैराग्य की स्थापना करेंगे। नारद जी बोले हम भागवत कराएंगे। अब कहाँ करावें? अब ये बहुत बड़े संत हैं, तीनों लोकों में इनकी प्रतिष्ठा है, देवर्षि हैं। इन्होंने कहा हम हरिद्वार में भागवत कराएंगे। गंगा द्वार समीपे तु तटमानंद नामकम। हरिद्वार में आनंद तट पर इन्होंने भागवत पंडाल की रचना कराई और प्रचार भूलोके देवलोके ब्रह्मलोके तथैव च, भूलोक में, देवलोक में, ब्रह्मलोक में सभी ऋषियों, सिद्धों, संतों तक भागवत की सूचना पहुंचा दी। अब भागवत सुनने के लिए बड़े बड़े संत, विरक्त वैष्णव दौड़ते हुए, भागते हुए भागते हुए आ रहे हैं, कहीं छूट न जाए कथा, कहीं छूट न जाए कथा। भागते हुए दौड़ते हुए चले आ रहे हैं। बड़े बड़े महात्मा भी आ रहे हैं। अत्रिर्वशिष्ठः च्यवनश्च गौतमो मेधातिथिर्देवल देवरातौ रामस्तथा गादिश्रुतस्य शाकलो मृकंड पुत्रास्तज पिप्पलादः। अत्रि जी आए, अत्रि जी अनुसुईया के पति, वशिष्ठ जी सूर्यवंश के गुरुदेव, च्यवन महर्षि, गौतम महर्षि, अत्रि वशिष्ठा च्यवनश्च गौतमो मेधातिथि देवल देवरात, भगवान परशुराम, विश्वामित्र, बड़े बड़े महात्मा। योगेश्वर व्यास पराशरौ च छाया शुको जांजलि जन्म मुख्याः। जिन्होंने भागवत लिखी है, वेदव्यास जी भी सुनने आए कथा, पराशर जी आए जो व्यास जी के पिता हैं। योगेश्वर व्यास पराशर च छाया शुको छाया सुखदेव जांजलि जन्हु सर्वेप्यमी मुनिगणा सह पुत्र शिष्यै स्वस्त्रीभिरः स्वस्त्रीभिर्युतो अति प्रणयेन युक्तः। शिष्यों के समेत आए महात्मा लोग, जो गृहस्थ हैं वो अपनी अपनी पत्नियों के साथ, पुत्रों के साथ आए कथा सुनने और विराजमान हो गए। चारों वेद आए, चारों वेद कथा सुनने आए, वो भी बैठ गए आसनों पर। सभी गंगादि सरिताएं, सभी तीर्थ, सब, सभी समुद्र, देवता देवी सब विराजमान हो गए, संत बैठ गए।
महाराज श्री शरद कुमार जी कथा का शुभारंभ करते हैं। शरद कुमार जी व्यासपीठ पर विराजे हैं। शरद कुमार उन चारों में जो सनत कुमार जी हैं उनको व्यास गद्दी पर बैठाला, व्यासपीठ के रूप में वक्ता के रूप में पूजन किया, व्यासपीठ पर आसीन किया, व्यास जी के रूप में पूजन किया। और अब सनत कुमार जी बोले, आजन्म मात्रमपि एन शठेन किंचित चित्ते विधाय शुकशास्त्र कथा न पीता चांडालवच्च खरवत तततेन नीतम मिथ्या स्वजन्म जननी जनि दुख भाजाह। जिसने अपने जीवन में कभी भागवत ही न सुनी हो, जीवन भर उदर पोषण करता रहा हो, गृहस्थी का बोझा ढोता रहा हो, कभी भागवत सप्ताह न सुनी हो, वह व्यक्ति तो चांडाल के समान है। चांडाल वच्च खरबत, वो बोझा ढोने वाले गधा के समान है। तततेन नीतम मिथ्या स्वजन्म जननी जनि दुख भाजा। उसने अपनी माता के गर्भ में व्यर्थ ही जन्म लिया। धिक्तम नरम पशु समम भुवि भार भूतम एन श्रुतम न शुकशास्त्र कथा कदाचित। जिसने कभी भागवत नहीं सुनी वो तो उसे धिक्कार है, वो पशु के समान है। भागवत की महिमा का वर्णन कर रहे थे, उसी समय देखा आकाश से भक्ति आ रही है और भक्ति के पुत्र ज्ञान और वैराग्य तरुण हो गए हैं। अभी तो महात्मा की कथा ही हो रही है और ज्ञान वैराग्य का बुढ़ापा दूर हो गया है। भक्ति सुतौ तौ तरुणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा सहसा विराशित। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे नाथेति नामानि मुहुर्वदन्ति। भक्ति सुतौ तौ तरुणौ गृहीत्वा, भक्ति अपने पुत्र ज्ञान वैराग्य जो तरुण हो गए उनका हाथ पकड़े, आकाश से उतर रही है, गा रही है, आप भी गाओ। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे।
श्री कृष्ण
गोविंद हरे मुरारी,
हे नाथ नारायण वासुदेव।
हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी,
ताली बजाते हुए सब लोग ताली बजाइए, करताल की सेवा कीजिए।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी,
हे नाथ नारायण वासुदेव।
हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे,
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी,
हे नाथ नारायण वासुदेव।
हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे,
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी।
हे नाथ नारायण वासुदेव। कुटिलाश कामिनः सप्ताह यज्ञेन कलौ पुनन्ति ते। जो मनुष्य सदैव पाप कर्म में ही प्रवृत्त रहे हो, क्रोधी, कुटिल, कामी, पापी, अनाचारी, दुराचारी, ऐसे महापापी भी यदि सप्ताह भागवत श्रद्धा से सुन लें तो कलिकाल में भी वो भवसागर से तरकर वैकुंठ पहुंच जाते हैं। एक बड़ी सुंदर कथा सुना रहे हैं जिसके श्रवण मात्र से पाप नष्ट हो जाते हैं। तुंगभद्रा तटे पूर्वम अभूत पत्तनमुत्तमम यत्र वर्णाश्व धर्मेण सत्य सत्कर्म तत्पराः। तुंगभद्रा नदी के किनारे एक नगर था। ये तुंगभद्रा कहां पर है? दक्षिण भारत में है। आत्मदेवः पुरे तस्मिन् सर्ववेद विशारदः श्रौतस्मार्ते सुनिष्णातो द्वितीयः इव भास्करः। ब्राह्मण देवता का नाम है आत्मदेव। बड़े ज्ञानी हैं, वेदों के पारगामी विद्वान हैं, सूर्य के समान प्रकाशमान हैं। भिक्षुको वित्तवान लोके तत्प्रिया धुंधुली स्मृता स्ववाक्य स्थापिका नित्यम सुंदरी शुक्लोद्भव। ब्राह्मण भिक्षुक है लेकिन बड़ा धनवान है। उनकी धर्मपत्नी का नाम है श्रीमती धुंधुली देवी। ये धुंधुली देवी कैसी हैं? स्ववाक्य स्थापिका नित्यम, अपनी ही बात मनवाती है, हट कर बैठती है, बड़ी हठीली है, अपनी ही बात अपने पति से मनवाती है। स्ववाक्य स्थापिका नित्यम सुंदरी, सुंदर भी है, शुक्लोद्भवा, सुंदर कुल में इसका जन्म भी हुआ है। शूराच गृह कृत्ये शुक्रपणा कलह प्रिय लोकवार्तारता क्रूरा प्रायशो बहुजल्पिका। शूराच गृह कृत्येषु कृपणा कलह प्रिय, संसारिक बातों में बहुत पड़ी रहती है, प्रपंची है, बहुत बातें करती है, बहुत बातें, इसे बतरोग है। बातें सुनते सुनते लोग थक जाएं, इसकी बातें कम न पड़े। बहुजल्पिका। शूरा बहुत बहादुर है, गृह कृत्येषु घर का कार्य करती है, कृपणा कंजूस बहुत है, और कलह प्रिया लड़ाई बड़ी प्रिय है। शांति प्रिया नहीं है, कलह प्रिया, लड़ाई बहुत प्रिय है। जब तक ये लड़ न ले तब तक इसका भोजन हजम नहीं होता। ये जब घर से निकलती थी तो महिलाएं पड़ोसन दरवाजा बंद कर लेती थी, जाने कौन लड़ाई शुरू करे। कलह प्रिया बड़ी लड़ाका है, और पति का सदैव अपमान करे, पति से प्रतिकूल चले। आत्मदेव आए, बोले देवी आज मिष्ठान न बनाओ। उन्होंने मिर्चान बना के परोस दिया। जो वो कहें वो उल्टा चले। ततश्चिंता तुरो भृशम एकदा सदुजो दुखात गृहं त्यक्त्वा वनं गतः। घर में न इनके पुत्र हुआ न कोई कन्या हुई। ब्राह्मण बड़े दुखी हुए, बहुत दान पुण्य आदि किया लेकिन कोई संतान नहीं हुई। और घर में पत्नी है कलह प्रिया, तो शांति नहीं मिली। बड़े दुखी होकर के इन्होंने अपना घर छोड़ दिया। गर्मी की ऋतु थी, दोपहर में जंगल में पहुंचे, प्यास से व्याकुल एक सरोवर के पास गए, जल पिया और बैठकर रोने लगे, मैं प्राण त्याग दूंगा। जीवात्मा है आत्मदेव, दूषित चित्तवृत्ति है धुंधुली। दूषित चित्तवृत्ति धुंधुली के भय से आज आत्मदेव जंगल में बैठे रो रहे हैं। जीवात्मा चारों ओर अंधेरा है, कोई साथी नहीं है। जब चारों ओर घोर निराशा होती है, कोई अपना सहारा नहीं होता, अपना हाथ भी साथ नहीं देता, तो भगवान जगन्नाथ की कृपा, नारायण की कृपा मार्गदर्शक बनकर आती है।